नमस्कार, आप दुनिया के फटाफट बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है और नजर डालेंगे आज की खास खबरों पर। सीमा हैदर के भारत आने पर pakistan में हिंदुओं को धमकी और मंदिरों पर हमले के मामले बढ़ते जा रहे हैं। ताजा मामला सिंध के कंधकोट से सामने आया है। खबरों के मुताबिक मंदिर पर डाकुओं ने रॉकेट लॉन्चर से हमला किया, तीस हिंदुओं को बंधक भी बनाया। डकैतों ने सीमा के pakistan नहीं लौटने पर दी थी धमकी। अपने प्रेमी सचिन मीणा के साथ रहने pakistan से भारत आई सीमा हैदर पर कई सवाल उठ रहे हैं। अब सीमा हैदर मामले की जांच ए एन आई करेगी। जांच की जाएगी कि सीमा के पास कितने मोबाइल और कितने पासपोर्ट हैं। भोपाल से दिल्ली आ रही वंदे भारत ट्रेन में आग लग गई। वंदे भारत रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से हजरत निजामुद्दीन के लिए निकली थी, लेकिन सोमवार की सुबह वंदे भारत के कोच नंबर सी फोर्टीन में आग लग गई। यह हादसा बीना ललितपुर के बीच कुरवाई नाम की जगह पर हुआ। रेल विभाग मामले की जांच कर रहा है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पी एम मोदी को लेकर दिया बयान। दुनिया भर में भारत का कद बढ़ गया है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि ऑस्ट्रेलिया में पी एम मोदी को बॉस कहा जाता है। अमेरिकी राष्ट्रपति मोदी का ऑटोग्राफ मांगते हैं। आज दुनिया में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ गई है। भाजपा को दो हज़ार चौबीस के चुनाव में रोकने के लिए विपक्ष एकजुट होने की कोशिश कर रहा है। सोमवार को विपक्ष की दूसरी बैठक होने जा रही है। भाजपा से मुकाबला करने के लिए विपक्षी दल सत्रह और अठारह जुलाई को कर्नाटक के बेंगलुरु में दूसरी बार बैठक करेंगे। सोनिया गांधी होंगे शामिल। बेंगलुरु में आज हो रही विपक्ष की बैठक में नहीं शामिल होंगे शरद पवार। एन सी पी प्रमुख शरद पवार इस बैठक के पहले दिन शामिल नहीं होंगे। पार्टी प्रवक्ता ने ट्वीट कर दी बड़ी जानकारी। शरद पवार और सुप्रिया सुले अठारह जुलाई को बैठक में शामिल होंगे। कूनो नेशनल पार्क में लगातार हो रही चीतों की मौत पर कई सवाल उठ रहे हैं। खबर थी कि रेडियो कॉलर चीतों की मौत की वजह बन रहे हैं। सरकार ने इसे अफवाह बताया। पर्यावरण मंत्रालय ने नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका से लाए गए बीस वयस्क चीतों में से पांच की मौत प्राकृतिक कारणों से हुई। हिमाचल के बाद अब उत्तराखंड में भारी बारिश का खतरा बना हुआ है। गंगा नदी उफान पर है। मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। उधर हिमाचल के कुल्लू में फिर बादल फटा, नौ गाड़ियां बही, एक शख्स की मौत और तीन लोग घायल हो गए। विवादास्पद वीडियो के चलते केदारनाथ में मोबाइल फोन लेकर प्रवेश करने, फोटो लेने और वीडियो बनाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। मंदिर की व्यवस्थाओं के लिए जिम्मेदार श्री बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति ने इस संबंध में मंदिर परिसर में जगह जगह बोर्ड लगा दिए गए हैं। अर्जेंट अर्जेंटीना में रविवार को छह दशमलव छह तीव्रता का भूकंप आया, जिसके झटके चिली में भी महसूस किए गए। भूकंप का केंद्र पश्चिमी अर्जेंटीना के न्यूक्वेन प्रांत के लोनकोपियो शहर से पच्चीस किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व में था। भूकंप एक सौ इकहत्तर किलोमीटर की गहराई में आया। ये थे आज के फटाफट बुलेटिन और ऐसे ही ताजा अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ, यानी कि विजिट करें आप दुनिया पर।